नमस्कार, ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं बजट 2018 पे, जिसे अरुण जेटली ने आज ही लोकसभा में पेश किया है। और हमारे साथ आर्थिक विशेषज्ञ और वरिष्ठ पत्रकार अमित भनोट जी हैं। अमित जी, हम लोग अब बात करेंगे, अभी हमने बात की किसानों के ऊपर जो बजट आया है उस पर, अब हम बात करने जा रहे हैं स्वास्थ्य के ऊपर, Health के ऊपर। Health में एक सबसे बड़ी, जब आप भाषण सुने होंगे जिस समय बहुत ही उत्साहित रूप से अरुण जेटली ने बताया कि 10 करोड़ गरीब परिवारों के लिए स्वास्थ्य क्षेत्र में एक बड़ा ऐलान हम करने जा रहे हैं और उस ऐलान के तहत उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा योजना गरीब परिवारों के लिए हमने लॉन्च की है और इस योजना के तहत 5 लाख रुपए स्वास्थ्य बीमा का प्रस्ताव देश के सामने उन्होंने रखा है।
हम्म,
तो ये पाँच मतलब 10 करोड़ लोग, और उनका ये कहना था कि अगर एक परिवार में 5 लोग हैं तो 50 करोड़ लोगों के लिए, जो हमारी आबादी का 40% बनता है, मतलब 40% आबादी स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ उठाने वाली है।
बिल्कुल। हम्म।
इसको किस रूप में देखते हैं आप?
राजीव जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि बजट पे जिस तरीके का एक आकांक्षाएँ और एक अपेक्षाएँ थी, उस उससे रिलेटेड अगर हम बजट को जोड़ के देखें तो सिर्फ स्वास्थ्य ही एक ऐसी चीज़ है जिसपे वो कहीं ना कहीं वो फोकस और वो उम्मीदें धरातल पर जिसे कहते हैं ना मूर्त रूप लेते हुए नजर आई हैं, जितना जहाँ तक कि जेटली जी के अभिभाषण का सवाल है।
जी। जी। जी।
अब जेटली जी ने जो चीज़ बोली कि स्वास्थ्य बीमा जिस तरीके का दिया जाएगा और उसमें 50 करोड़ लोगों को, ये विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सुरक्षा बीमा योजना होगी और अगर ये धरातल पर उतर जाती है तो निश्चित तौर पर लोगों को ग्राउंड के ऊपर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि इसमें साफ-साफ बोला गया है कि 5 लाख रुपए तक का आपको एक स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा हर लोगों को, 10 करोड़ परिवारों को। तो कहीं ना कहीं अगर आप मुझसे पूछिए तो मेडिकल क्षेत्र में जो ये अनाउंसमेंट है ये एक बहुत बड़ा फ़ायदेमंद जो घोषणा है जहाँ तक आम आदमी का सवाल है। और अगर ये धरातल पर उतरती और बहुत सारी बीमा कंपनियां पहले से ही बाज़ार में हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई समस्या होने वाली है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जब स्वास्थ्य बीमा योजना आएगी तो सारी की सारी कंपनियां, चाहे वो निजी क्षेत्र की हो चाहे वो सरकारी क्षेत्र की हो, वो इस काम में जुट जाएंगी।
जी।
जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं, जो किसानों के उसमें भी हुआ था, किसानों को जब फसल बीमा दिया गया था वो भी कुछ इसी तरीके का था।
जी।
पहले एक एक्सीडेंट बीमा ऑलरेडी दिया जा चुका है। तो कहीं ना कहीं दो फायदे हैं, एक तो जो आपका आम आदमी है उसको इससे फ़ायदा होगा, दूसरा जो बीमा कंपनियाँ हैं उनको भी एक काफ़ी अच्छा बिजनेस इससे प्राप्त हो सकता है।
जी।
तो मेरे ख्याल से ये स्वास्थ्य में जहाँ तक है काफ़ी अच्छा है।
मतलब बीमा कंपनियों का फ़ायदा हो ना हो, लेकिन जो आम जनता है, गरीब जनता है, उसको फ़ायदा हो, और इसका कहीं ना कहीं इस बजट में ध्यान रखा गया है, ये साफ दिख रहा है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरी तरफ हालांकि टीबी के मरीज अब हिंदुस्तान में कम हो गए हैं, लेकिन फिर भी टीबी के लिए 600 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है और हर 3 संसदीय क्षेत्र के बीच में एक मेडिकल कॉलेज के स्थापना का लक्ष्य रखा गया है और ऐसे 24 नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की स्थापना का की घोषणा इसमें की गई है।
कम हो गए। हम्म। जी। बिल्कुल।
और दूसरी तरफ जो मौजूदा अस्पताल हैं उनके अपग्रेडेशन की बात भी की गई है, जिला अस्पतालों की बात।
हम्म, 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 जी, जी, जी।
तो इसको किस रूप में देखते हैं? अगर अपग्रेडेशन की बात हो, मेडिकल कॉलेजेस की बात हो, तो जैसा आप कह रहे हैं कि ये एक ऐसा क्षेत्र दिख रहा है, स्वास्थ्य क्षेत्र, जो बजट में यहाँ पे इसको अगर आप दस अंकों में से कुछ नंबर मार्क्स देना चाहें तो कितना देंगे?
सर मेरे ख्याल से मैंने जैसा आपको बताया भी कि जो स्वास्थ्य क्षेत्र है उस पर फोकस दिखा है, और अगर सबसे पहले आपने जो मार्किंग की बात थी वो मैं आखिरी में बात कर सकता हूँ।
जी। <laughs> जी।
तो उसमें उसमें एक चीज़ ये है कि स्वास्थ्य की जहाँ तक सवाल है, स्वास्थ्य के ऊपर फोकस है, और भारत जैसे क्षेत्र देश में जहाँ पे सोशल सिक्योरिटी नाम की कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती, हमें कहीं ना कहीं छोटे छोट मोट सपोर्ट मिलता है गवर्नमेंट से, लेकिन एक आम आदमी के लिए अगर वो चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, चाहे वो उसकी एजुकेशन का क्षेत्र हो, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट का क्षेत्र हो, जो सोशल सिक्योरिटी नाम का जो एक जिसे पहलू होता है जो विकसित देशों में दिखाई देता है, वो हिंदुस्तान में नहीं दिखाई देता।
हम्म। जी।
अगर वहाँ पे जिस तरीके से बीमारियाँ बढ़ रही हैं, जिस तरीके से लोगों के ऊपर खर्चों का आपने देखा ही, दस दस लाख रुपए का बिल आ जाता है, बीस बीस लाख रुपए का बिल डेंगू में आ जाता है, उस हिसाब से अगर इस तरीके का कोई अगर सपोर्ट करता है तो बहुत बड़ी चीज़ है। पाँच लाख रुपए एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है किसी भी गरीब आदमी। और नॉर्मल अगर मैं आपसे भी बात करूँ, अपनी बात करूँ, तो हम लोगों के पास जो मेडिकल इंश्योरेंस है जी, तीन चार लाख लोग लो, रुपए का होता है।
हमारे पास तो पाँच लाख रुपए का नहीं है।
तो उस हिसाब से अगर सरकार ये सोच रही है कि पाँच लाख रुपए का सबको दिया जाएगा, दस करोड़ लोगों को दिया जाएगा, तो बहुत बड़ा एक अचीवमेंट है।
जी।
उसको देखते हुए ये कहीं ना कहीं अच्छा है। दूसरा चौबीस मेडिकल कॉलेज बनाने की बात की है। सबसे इंपॉर्टेंट है बारह सौ करोड़ रुपए Health वेलनेस सेंटर्स जो है, जो जिसको आप डिस्पेंसरीज बोलते हैं, उसके ऊपर लगाया गया। देखिए होता क्या है कि जो क्रिटिकल इलनेस है वो बहुत कम लेवल पे एक बहुत छोटी सी पॉपुलेशन में होती है, लेकिन बहुत सारी जो हमारी Health समस्याएं हैं वो छोटे से लेवल पे अगर आप किसी डॉक्टर पे ओपीडी दिखा दीजिए, किसी सरकारी अस्पताल में आप ओपीडी में चले जाइए, तो उससे सॉल्व हो जाती है। ये जो वेलनेस सेंटर्स हैं ये काफ़ी बड़ा काम, और ये कई लाखों में है, मेरे ख्याल से 1.5 लाख लोगों की 1.5 लाख सेंटर्स हैं पूरे इंडिया में।
इंडिया में।
अगर इसकी स्थिति आप सुधार देते हैं तो एक आपका बहुत बड़ा बिल जो है Health का, क्योंकि Health छोटे बच्चों है, जो बुजुर्ग मरीज है, उनको हर महीने एक तरह से एक बार डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। ये अगर आप कर, ठीक ठाक कर देते हैं, इन डिस्पेंसरीज की स्थिति सुधार देते हैं, तो Health के ऊपर जो बहुत बड़ा बर्डन है वो ठीक हो सकता है। तो उसे देखते हुए अगर आपने जो मार्किंग की बात कही थी, मैं ये बोल सकता हूँ कि ओवरऑल बजट की मार्किंग चाहे जो भी हो, Health के ऊपर मैं निश्चित तौर पर साढ़े सात नंबर तो कम से कम जेटली जी को दूंगा ही।
फर्स्ट डिवीजन पास करा दिया आपने।
जी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं उन्होंने उसके ऊपर बात की है और काफ़ी बड़ा एक, अगर ये विश्व की सबसे बड़ी अगर ये योजना लेके आए हैं कि इस तरीके का वो सपोर्ट करेंगे, तो एक बहुत सकारात्मक कदम है।
एक बड़ी आबादी को बड़ी आबादी को उन्होंने कवर करने की कोशिश की है और ये बहुत ज़रूरी है।
जी जी, और ज़रूरी भी है।
और मैं तो ये कहूँगा कि जैसे कुछ मतलब अभी तो सिर्फ 24 मेडिकल कॉलेज की बात हो रही है, जिला अस्पतालों के अपग्रेडेशन की बात हो रही है। ऐसे अगर मोहल्ले जैसे दिल्ली में हमने देखा है मोहल्ला क्लिनिक, ये हालांकि आपको बता दूं क्यूबा का या कुछ और भी जो देश हैं दूसरे उसमें यूरोपियन कंट्रीज़ में, वहाँ पे इस ढंग की ढंग की सुविधाएं हैं।
जी जी। हम्म।
और ऐसे क्लिनिक्स अगर खोल दिए जाएं, पॉलीक्लिनिक्स खोल दिए जाएं पूरे पूरे हिंदुस्तान में और उसके लिए कुछ बजट का प्रावधान हो, तो इससे अच्छा और क्या होगा, क्योंकि स्वास्थ्य गरीबों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
आप आ, हम लोग तो चले भी जाते हैं डॉक्टर के पास, वो डॉक्टर के पास जा, जा भी नहीं पाते हैं और उनको पता भी नहीं चलता है कि उनके साथ हो क्या रहा है, हो क्या रहा है।
जी। हो क्या रहा है, बिल्कुल। अभी डिस्कशन से पहले ही जैसे हमारी बात हो रही थी कि एक कोई व्यक्ति है जो रिक्शा चलाता है, कोई व्यक्ति है जो कुरियर का काम करता है, उसको पता ही नहीं होता कि उसको डायबिटीज़ है। जब वो ये सिचुएशन बहुत बुरी हो जाती है, जो बहुत चाहे वो ब्रेन स्ट्रोक हो जाता है, ब्लड आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है या हार्ट अटैक हो जाता है, तब उसको पता चलता है कि उसको डायबिटीज़ थी। तो इस तरीके खर्चा लगातार बढ़ रहा है। तो अगर हम छोटे-छोटे खर्चे जो डॉक्टर की सुविधाएं अगर हम किसी को दे दें तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है।
तो कुल मिलाकर के इस टैक्स में खासकर Health की बात अगर इस बजट में और Health की बात करें तो Health के लिए जो अरुण जेटली जी का जो पिटारा है और खुला है और उसमें जो चीज़ें निकल के आई हैं, अगर उसको धरातल पे ले आते हैं अगले 10-12 महीने में, तो इस देश के Health की जो बात है वो इसका इस देश का जो स्वास्थ्य है वो बेहतर होगा।
जी। बिल्कुल हो सकता है सर।
देश के स्वास्थ्य की मैं बात कर रहा हूँ, देश का स्वास्थ्य बेहतर होगा। तो अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक अमित जी, और ब्रेक के बाद जब हम बात करेंगे तो हम चलेंगे टैक्स के ओर, जो आयकर स्लैब की बात हो रही थी उसमें क्या कुछ हुआ है देखेंगे।
हम्म।
अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।